तो रेट कालब तो पॉप्या हुआ मैरे प्यारे वित्रों आज सबसे बड़ा खुशी का दिन यह है कि टैकमेड चैनल ने एक बहुत बड़ा टार्गेट आर्चीव कर लिया है वो है 100 के सबस्प्राइबर आप सभी के फ्यार से यह पॉसिबल है यह मैं अकेला नहीं कर सकता हूं आप सभी का फ्यार रहा इसलिए आपको बहुत बहुत धन्यवार आपको बहुत बहुत आभार क्य पर आपने चैनल मैंने एक्सबर्ड गुरु नाम से शुरू किया था नवंबर 2017 में उसके बाद मैं मैंने एक ए दो मैने में सिर्फ एक-दो spendingेस तटी मेने तक और देखा था मैंने करना स्थ होक से कि अच्छा लगेगा और किसी को तो आए बढ़ेंगे अपन लेक कि इसके बाद मैंने क्या किया एक दो वीडियो ओर डॉला था जो मेना फास्ट वीडियो है वहétais की नड़शी का वीडियो फास्ट जो आज बहुत ल Could उनके भी किरपा रही है तो उसके बाद क्या हुत था कि देड़े देड़े solve video तो उसके ऊपर के मेरे को स्ट्राइक आ गए थी तो 3 महीने तक तो मैरे बहुत डर रहा था कि क्या होगा मैरे चैनल का कहीं डिलिट नी हो जाए उसके बाद फिर मेरे को एक स्ट्राइक आय थी वह किसी सोप्टोर के कारण पता नहीं है तो क्ल मिला कि आच्छे मैनत की तो एमेक्स करके एक सब्सक्राइबर पहुचा और उसके बाद में अक्टुमबर 2018 को अपना चेनल मोनेटाइज हुआ था मोनेटाइज से एक महीने पहले मैंने सोचा था कि एक्सपर्ट गुरु नाम से बहुत सारे चैनल है तो यह एक यूनिक नहीं है इसलिए मैंने क्या कि उस चैनल का नाम चेंज करके टैक मेवाड़ी रख दिया है टैक मेवाड़ी रखने का यही कारण है कि कुछ टेक्निकल व पुदाइपूर राजस्तन से हूं मैं तो मेरे को बहुत बड़ा खुशी हो रहη है और साथ में मेरे फैम κάν के लिए आज डिफ्ट करने जा रहा हूं वह वहह ऐद grow क्योंकि इससे बड़ी खुश्री मेरे करें जा रहा हूं तो इसको आपन अंबोक्सिंग कर लेते हैं atau थोड़ा सा एंजोय कर लेते हैं आपको बहुत बहुत आभार और बहुत बहुत धन्यवाद तो चलिये शुरू करते हैं वीडियो कर बांदे कर दो दो खाओ झाल झाल कर्थे परीफिरे , और मीछ और गिवाई रहा रहा है कर दो पिक पेसे लिएवें शल्यktóशिन śोड़ मोड़िक कर उन मोच आ देवा कोड़销स कर दानद में मिछ घरापिछ झाल झाल तो फ्रेंट्स यह है अपने पास में इसका स्टेंड और एक कुलर है तो फर्स अपन इसको इस पर सेट करने के लिए अपन को द्यान रखना पड़ेगा यह दो खाचे बने हुए नीचे यह खाचे इसमें आनची है तो इसलिए एक बार पूंठाते हैं लिच्चे से पुरूंगे उदर आगे यह देखिए आप यह जो खाचा बना हुआ इसके अंदर यह फिक्स हो गया ठीक है और इस साइड आएंगे इस साइड भी यह फिक्स हो गया है अब इसके साथ में यह बड़ी देख रहे हैं आप वो गास है अभी जो गत्ते की मतलब जो गास आती है वो गास सही नहीं रहती है यह गास ही सही रहती है इसके साथ में आप देखेंगे तो इसो पाने डालने के लिए बिच्छे की तरफ आपको यह बिल जाएगा इस कूलर की कॉन्फिग्रेशन जान लेते है अपन डेजर्ट जंबो मॉडल है बटरफ्लाइ कंपनी है कैपिसिटी इसकी 48 लेटर है यानि कि पानी इसमें 48 लेट का सोलर यानि 200 से 200 वाट का सोलर की जरूत पड़ेगे आपको और इसी के साथ में अगर इसमें पानी डालने के लिए आपको देखा जाये तो यहां पर एक आपको पानी डालने का मिल जाएगा तो यहां से आप पानी डाल सकते है 48 लिटर तक और साथ में अगर आप नली से अगर पानी जोड़ना चाहते है हैं यहाँ से यी नली दियर रखे bow here आप दैरेक्टली नली स्ट्रीतम डेते हैं एक मे helt रहते हैं साथ में आप अगर देखना चाहते हैं कि पानी कितना आया। पानी खतम हुआ है या नहीं हुआ है तो वो यहाँ पर दिख जाएगा आपको अगर पानी का लेवल यहाँ पर है तो maximum रहेगा अगर थोड़ा थोड़ा निच्छे जाएगा यानि कि निच्छे चला जाएगा बिलकुल तो यहाँ पर minimum चला जाएगा तो जब minimum चला जाएगा तो आपको यहाँ पर पानी वापिस सख डालना होगा और इसी के साथ में अब अपन इसके function देख लेते थो इस cooler में यहाँ पर दो switch मिलेंगे आपको जो first switch है वो अपना cooler का है तो आप medium पर रख दीजिए तो एक दो गंड़े में पूरा कमरा ठंडा हो जाएगा साथ में आपको एक switch ओर मिलेगा तो इसमें अभी आप देख रहे होंगा और अगर इस पर लेंगे तो जो इसका water pump है वो चलो हो जाएगा और इसके साथ में pump swing यानि कि आप यहाँ पर रखे आप तो निचे यानि कि जमीन पर अगर सोय हुए है तो आप निचे कर दीजे इनको structure को ठीक है और आप कई खाट के उपर या बैड के उपर कई सोय हुए है अगर बैड के उपर सोय हुए है तो आपको इसका रखना है ठीक है और automatically अपना यह swim करना रहे का अंदर वाला जो अर्थिंग होना जरूरी होना है और कभी क्या होता है करन का जटगा भी लग सकता है अब बारिस कम हो समय है और ऐसे में क्या आपको ध्यान रखना जरूरी होता है तो इसलिए आपको अर्थिंग करना जरूरी होता है साथ में आपको थ्रीफ लग के साथ ही लगना है और व तो ये एक छोटा सा वीडियो था जिसमें मैंने कूलर की जानकारी शेयर की अगर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक कर दे और चैनल पर नए मेमाने सब्सक्राइब कर ले साथ में बेल आइकन दवा दीजी क्योंकि आप ऐसे ही नएने जानकारी प्राप्त कर सकें थो प्राप्त क क्या है